अस्सलाम welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। uk की अहम तरीन अपडेट लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुई हूँ। हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तो बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट की जानिब, जो कि uk स्टडी वीज़ा के बारे में नई चेंजेस जो आ रही हैं, जैसा कि Processing Time में डिफरेंस क्या आया है और नई चेंजेस क्या होने जा रही है, जिसके बाद uk का स्टडी वीज़ा लेना मुश्किल हो जाएगा या फिर आसान हो जाएगा। तो इससे मुतल्लिक मुकम्मल तफसीलात आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी। तो इस न्यूज़ की तफसीलात कुछ इस तरह से है कि जैसे कि सितंबर में uk का बहुत ही बड़ा इनटेक होता है, क्योंकि इसी इनटेक में तकरीबन सभी यूनिवर्सिटीज़ ओपन होती हैं और इसी इनटेक से अब बहुत सी चीज़ों में नई चेंजेस देखने को मिल रही हैं स्टूडेंट वीज़ा को लेके। तो जो Processing Time रहता था uk का स्टूडेंट वीज़े का, यानी कि जो बेसिक टाइमिंग थी, जैसा कि आपको यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, जिसके बाद पहले आपको ऑफ़र लेटर आएगा और ऑफ़र लेटर आने के बाद आप लोगों ने फ़ीस सबमिट करवानी है और उसके बाद आपकी जो फाइल एम्बेसी में जाएगी। तो अभी करंट सिचुएशन के मुताबिक इन सब ही Processing Time में डिले हो रहा है। तो अगर बात की जाएगी स्टूडेंट वीज़े के पहले स्टेप की, तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि आपने यूनिवर्सिटी से ऑफ़र लेटर लेना है, लेकिन uk में कुछ यूनिवर्सिटी ने अपनी डेडलाइन डिक्लेयर कर दी है, यानी कि एक टाइम सेटअप कर दिया है कि इस डेट से फ़लाँ डेट तक आ, आप एडमिशन ले सकते हैं सितंबर इनटेक के लिए। और इसी तरह कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी भी हैं जिन्होंने एडमिशन बंद कर दिए हैं due to Ukraine war. UK में अभी बहुत सी एप्लीकेशंस आ रही हैं, जैसा कि जो स्टूडेंट दूसरे ममालिक में एडमिशन लेते थे, तो अगर वो स्टूडेंट उनकी रिक्वायरमेंट्स को मीट नहीं कर पाते तो वो भी अभी uk में ही एडमिशन ले रहे हैं मज़ीद स्टडी करने के लिए। तो अभी Processing Time डिले चल रहा है और एक्सटेंडेड भी कर दिया गया है, क्योंकि इससे पहले uk की यूनिवर्सिटी से ऑफ़र लेटर आने में से पाँच से सात दिन लगते थे और अब यही टाइम कम अज़ कम पंद्रह दिन का लग रहा है। तो अब ये वाज़ेह रहे कि आपने इस टाइम को रिड्यूस कैसे करना है, तो आपने सबसे पहले अपने फ़ंड्स को तैयार करके रखना है ताकि आपका एडिशनल टाइम कंज्यूम ना हो। और मज़ीद एम्बेसी का रिज़ल्ट पता चलने में कम अज़ कम जो टाइम लगता है तो वो एक से दो महीने का टाइम पीरियड लगता है, क्योंकि इस टाइम में आपका इंटरव्यू होगा, आपको ऑफ़र लेटर मिलेगा, इसके बाद आपकी फ़ाइल एम्बेसी में जाएगी, आपको फ़ंड शो करने हैं। तो इस सारे प्रोसीजर में तकरीबन दो माह का टाइम लग जाता है। तो अगर आपने फ़ंड्स को डिले कर दिया है तो फिर तीन से चार माह का टाइम लग जाएगा। इसलिए अपनी तो बाकी चीज़ों को पहले से ही रेडी करके रखें ताकि आपका सारा प्रोसेस दो माह में ही मुकम्मल हो जाए। और मज़ीद जो स्टूडेंट्स सितंबर इनटेक के लिए जा रहे हैं तो वो अभी से अपने प्रोसीजर को शुरू कर दें, क्योंकि ऑलरेडी कुछ यूनिवर्सिटीज़ अपने एडमिशन्स बंद कर रही हैं और जिन यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स ओपन हैं तो अभी से ही अप्लाई कर दें ताकि आपका सारा काम जून से जुलाई तक मुकम्मल हो जाएगा। तो ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के साथ शेयर की गई। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ लेटेस्ट अपडेट में। आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।